हाय गाइस, स्वागत है आपका अपना channel all subject with Anshu. और यहाँ पर आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं क्लास 11 का chapter 2 जिसका नाम है forgetting. तो इसका Question answer solve कराएंगे। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर लिखा है पहला question, why were many people astonished on reading the list of lost article in trains. यानी कि व्हाई का मतलब होता है क्यों, वर मतलब थे, मैनी पीपल कई लोग, एस्टोनिश्ड आश्चर्यचकित, ऑन रीडिंग पढ़ने पर, the list of article, the list of lost article यानी खोई हुई वस्तुओं की जो एक सूची थी, इन ट्रेन्स ट्रेन में, यानी ट्रेन में खोई हुई वस्तुओं की एक जो सूची थी उसको पढ़ने पर कई लोग क्यों आश्चर्यचकित हुए। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि किसी भी क्वेश्चन का अगर Answer लिखा जाता है तो वो क्वेश्चन होता है इंट्रागेटिव में और उसका जो Answer होगा उसे दिया जाता है असर्टिव सेंटेंस में। तो देखिए इसको क्या करेंगे, सबसे पहले हम असर्टिव बनाकर जो क्वेश्चन में पूछ रहा है उसका जवाब देंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसको असर्टिव बनाने के लिए क्या करेंगे आप, सबसे पहले यहाँ पर और एक बात समझ लीजिए कि जब क्वेश्चन में व्हाई आया हो तो उसका जो रिप्लाई होता है वो उसको because से दिया जाता है। कैसे देंगे चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको लिखना है मैन्यू, मैनी पीपल। यहाँ पर देखिए जो मैनी पीपल है ये आपका सब्जेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर लिखिए वर, ये आपका वर्ब हो गया। अब इसके बाद एस्टोनिश्ड लिखिए जो आपका मेन वर्ब है, एस्टोनिश्ड। यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म वर के बाद इसलिए लगा है क्योंकि ये सेंटेंस पैसिव वॉइस में बना है। उसके बाद लिखिए on reading, on reading the the list of lost article in trains. अब इसके बाद आपको क्या कर लिखना है, because, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा क्यों, तो because का मतलब होता है क्योंकि, they thought, क्योंकि उन लोगों ने सोचा, दैट की, how, how sorry यहां पर आपको दैट नहीं लिखना है, तो how can the people be so absent mindedness. देखिए इसका मतलब हुआ कि हाउ यानी कि मैनी पीपल कई लोग वर एस्टोनिश्ड आश्चर्यचकित हुए ऑन रीडिंग पढ़ने पर the list of lost article खोई हुई वस्तुओं की सूची को पढ़ने पर इन ट्रेन्स में जो थी, ट्रेन में जो थी यानी खोई हुई वस्तुओं की जो सूची लगी हुई थी उसको पढ़ने पर कई लोग आश्चर्यचकित इसलिए हुए because क्योंकि दे थॉट उन लोगों ने सोचा कि how can the people be so absent mindedness कि how can the people कि लोग इतना आश्चर्य इतना भुलक्कड़ कैसे हो सकते हैं, यानी उन लोगों ने सोचा कि लोग इतना भुलक्कड़पन कैसे हो सकते हैं, इसलिए उन लोगों ने अपने साथियों के भुलक्कड़पन पर आश्चर्यचकित हो गए। चलिए आपको अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है why sorry what do psychologists tells us about forgetting things, यानी कि इसका मतलब हुआ साइकोलॉजिस्ट हैं यानी मनोवैज्ञानिक जो हैं टेल्स अस वो हमें क्या बताते हैं अबाउट forgetting थिंग्स यानी भूलने वाली वस्तुओं के बारे में हमें मनोवैज्ञानिक क्या बताते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना है, देखिए ये टेंस देखिए किस टेंस में है, जिस टेंस में होगा आपका क्वेश्चन उसी टेंस में आपको इसका आंसर भी लिखना है। तो यहाँ पर देखिए डू बता रहा है कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का है, तो इसको आपको क्या करना है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही देना है। तो यहाँ पर देखिए असर्टिव इसको बनाइए सबसे पहले, तो यहाँ पर लिखना है सर्टेन साइकोलॉजिस्ट्स। अब देखिए जो टेल है इसको बना दीजिए tells us about forgetting things, forgetting things that we forget, we forget things because we wish to forget them. देखिए इसका मतलब हुआ कि साइकोलॉजिस्ट्स यानी certain psychologists tells us about forgetting, यानी कि जो मनोवैज्ञानिक होते हैं वो हमें टेल्स अस मतलब बताते हैं अबाउट forgetting, थिंग्स यानी भूलने वाली वस्तुओं के बारे में, दैट की वी फॉरगेट थिंग्स कि हम वस्तुओं को भूलते हैं, बिकॉज क्योंकि we wish to forget them क्योंकि हम उन्हें भूलना चाहते हैं या फिर हम उन्हें भूलने की इच्छा रखते हैं, इसलिए हम क्या करते हैं, भूल जाते हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है कि what does the modern man remembers remember. देखिए इसका मतलब हुआ कि जो आधुनिक आदमी होता है, जो मनुष्य है, ये क्या याद रखता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, लिखना है the modern, the modern man remembers, remember कर दीजिए, रिमेम्बर्स, रिमेम्बर्स सच थिंग्स, यानी इस प्रकार की वस्तुएं जैसे कि एज, जैसे कि क्या हो गया, telephone number, telephone number comma the address of his friend comma the dates of good vintage comma and appoint, appointment, appointments for lunch and dinner. बस इतना लिख लीजिए। देखिए इसका मतलब हुआ कि द मॉडर्न मैन रिमेम्बर्स यानी आधुनिक आदमी याद रखता है सच थिंग्स यानी इस प्रकार की वस्तुएं एज जैसे कि टेलीफोन नंबर हो गया, the address of his friend हो गया यानी कि अपने दोस्तों के पते को, the dates of good vintage यानी कि देखिए विंटेज मतलब होता है अंगूर, लेकिन अंगूर का मतलब हुआ यहाँ पर शराब, यानी अच्छे शराब पीने की जो तारीख होती है जिसको पार्टी कहते हैं, and appointments for lunch and dinner, और लंच और डिनर का जो डिनर मतलब होता है शाम का खाना, तो यानी कि शाम का जो भोजन होता है उसका एक निर्धार अपॉइंटमेंट मतलब निर्धारित समय भी याद रखते हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर लिखा है कि what is the memory crowded with, ये जो क्राउडेड है इसमें आर आई बना है, तो यहाँ पर देखिए what is the memory crowded with यानी कि जो स्मृति होती है उसमें क्या भरा होता है, यानी मेमोरी किस चीज से भरी होती है। तो यहाँ पर लिखिए सबसे पहले the memory is crowded with the names of actors, ये टी है, actress, footballers, cricketers, cricketers and and murderers, murderers. देखिए इसका मतलब हुआ कि द मेमोरी यानी स्मृति जो होती है वो इज क्राउडेड विद भरी होती है the names of actors. Actress का मतलब होता है जो यानी कि अभिनेता और अभिनेत्री के नामों से भरा होता है, और फुटबॉलर्स यानी जो फुटबॉल खेलने वाले होते हैं उनके नाम से भरा होता है, क्रिकेटर्स यानी क्रिकेट खेलने वाले के नाम से भरा होता है, मर्डरर्स और जो खूनी होते हैं, हत्यारे होते हैं, उन सब के भी नाम से क्या होती है, मेमोरी भरी होती है, यानी कि लोग इनके नाम को जरूर जानते हैं। अब अगले क्वेश्चन के लिए मिलेंगे अगले video में। So thanks for watching. One more thing, if you have not subscribed to my channel yet, subscribe to my channel and press the bell icon for more video. See you again in next video.